नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे बंगाल टी ट्वेंटी के आज के दिन के दूसरे मुकाबले की। सीरीज़ का ये दोस्तों उन्नीसवां मुकाबला है जो यहाँ पे खेला जाएगा team UDK versus team GBM के बीच में। और हाँ भाइयों, जो भी भाई पहली बार हमारे चैनल पे आया है, हमारे चैनल की वीडियोस को वॉच कर रहा है, तो उनको मैं बता दूं कि जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी, जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी, जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूँगा या जिस टीम के साथ मेरा इन्वेस्टमेंट हाई रहेगा, वो टीम अगर आप लोग चाहते हैं आपको भी मिले बिल्कुल फ्री में, तो उसके लिए आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। अभी के समय हमारे चैनल पे आठ हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहो तो आप सभी को हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों टीम्स के प्लेयर्स के स्टैट्स बताऊंगा और साथ में लास्ट मैच के परफॉर्मेंस के बारे में बताऊंगा, जिसकी हेल्प से आप ये अंदाज़ा लगा पाएंगे कि आपके लिए स्मॉल लीग के लिए कौन से प्लेयर बेस्ट रहेंगे और आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए कौन से प्लेयर बेस्ट रहेंगे। इसके अलावा बेस्ट ऑप्शंस क्या आपके लिए रहेंगे कैप्टनसी के और वाइस कैप्टनसी के। बस आपको वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है अगर आप लोग इस मुकाबले में विन करना चाहते हो तो। तो सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे टीम UDK की। तो ये अपना पिछला मुकाबला जीत के आ रहे हैं। इनकी ओर से आपको अनिकेत झा खेलते हुए नजर आएंगे, जिन्होंने लास्ट मैच में अपनी टीम के लिए तेईस रन बनाए थे। करियर की बात की जाए तो आठ मैचेस में एक सौ छियासी रन, सत्ताईस की एवरेज है इनकी और एक विकेट भी इन्होंने निकाला है। नंबर दो पे आएंगे देवाशीष शाह, जिन्होंने लास्ट मैच में छत्तीस रन की काफ़ी शानदार पारी खेली। करियर की मैं बात करूं तो दस मैचेस में एक सौ साठ रन और एक विकेट इनके नाम है। सातु चौधरी की मैं बात करूं तो दस मैचेस में इन्होंने दो सौ चौरासी रन और तेरह विकेट निकाले हैं। लास्ट मैच में इन्होंने एक रन बनाया, लेकिन चार ओवर की प्रॉपर बॉलिंग की और दो विकेट भी अपनी टीम के लिए बनाए। रविशंकर प्रसाद की बात की जाए दोस्तों तो इन्होंने लास्ट मैच में चार ओवर की प्रॉपर बॉलिंग की, अपनी टीम के लिए दो विकेट भी निकाले और पैंतालीस रन की काफ़ी शानदार पारी खेली। करियर की भी मैं बात करूं तो बारह मैचेस में एक सौ चौहत्तर रन और बारह विकेट इनके नाम हैं। दबयान किसोनू की मैं बात करूं तो इन्होंने दोस्तों चार मैचेस में अठारह रन बनाए हैं और लास्ट मैच में ये दोस्तों ग्यारह रन बना के आ रहे हैं। विवेक दास की बात की जाए दोस्तों तो इन्होंने लास्ट देखा जाए मैच में तो चार ओवर की प्रॉपर बॉलिंग की थी, विकेट इनको नहीं मिल सका और इन्होंने अपनी टीम के लिए एक रन बनाया। बाकी करियर में दोस्तों इन्होंने चार मैचेस में सत्ताईस रन पाँच विकेट निकाले हैं। अर्नब मुंदाल की बात करूं तो दोस्तों इन्होंने लास्ट मैच में दो ओवर की बॉलिंग की, एक विकेट निकाला और अपनी टीम के लिए आठ रन बनाए। नारायण राणा की बात की जाए दोस्तों तो इन्होंने लास्ट मैच में प्रॉपर चार ओवर की बॉलिंग की, दो विकेट निकाले और ग्यारह रन बनाए। करियर में दोस्तों इन्होंने बारह मैचेस में अड़तीस रन बारह विकेट निकाले। राहुल साहा की बात की जाए दोस्तों तो इन्होंने पंद्रह मैचेस में दो सौ उनासी रन बनाए तेईस के एवरेज के साथ। लास्ट मैच ये दोस्तों प्ले नहीं किए। अनूप सन्यासी की बात करूं तो ये भी अपने लास्ट मुकाबला कुछ खास कर नहीं पाए थे। और उदय मोदक की बात की जाए तो लास्ट मैच में इन्होंने दो ओवर की ही बॉलिंग की, जहां पर इनको विकेट नहीं मिला। बाकी करियर में इन्होंने चौदह मैचेस खेले हैं, तेईस रन बनाए हैं और बारह विकेट निकाले हैं। तो उनकी ओर से आपके लिए देखिए जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे वो यहाँ पर आपके लिए देवाशीष शाह इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, सातु चौधरी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, रवि शंकर प्रसाद आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और बॉलिंग सेक्शन से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए आपके लिए नारायण राणा इंपॉर्टेंट रहेंगे। विवेक दास ने भी प्रॉपर चार ओवर की बॉलिंग की है, तो आप चाहो उनको भी पिक कर सकते हो। तो देखा जाए तो पांच प्लेयर्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट आपके लिए रहने वाले हैं टीम UDK की ओर से, और ये अपना पिछला मुकाबला जीत के आ रहे हैं। अब वहीं पे मैं बात करूँ उनकी अपोनेंट टीम GBM की, जो कि अपना पिछला मुकाबला हार के आ रहे हैं। इस मुकाबले में इनकी ओर से प्रतीक दास ने ओपन किया था, इन्होंने तेरह रन बनाए थे और नजीबुल एस के मात्र चौदह रन यहाँ पे बना पाए। मानस रॉय चौधरी ने दोस्तों यहाँ पे सोलह रन बनाए थे और एम निज़ामुद्दीन जो कि इनके विकेट कीपर है, इन्होंने भी अपनी टीम के लिए सोलह रन बनाए थे। ए परमाने की मैं बात करूँ तो इन्होंने दोस्तों लास्ट मैच में प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग की, इनको विकेट एक भी नहीं मिला और ना ही ये अपनी टीम के लिए रन बना पाए। मोहम्मद फिरोज़ हुसैन की मैं बात करूँ तो तीन ओवर की इन्होंने बॉलिंग की थी, एक विकेट अपनी टीम के लिए निकाला और सात रन बनाए। मृत्युंजय मंदाल की बात की जाए दोस्तों तो इन्होंने प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग की, दो विकेट निकाले और नौ रन अपनी टीम के लिए बनाए। उसके अलावा झांटू सन्याल ने दोस्तों यहाँ पे लास्ट मैच में तेरह ही रन बनाए। करियर की बात की जाए तो इनके नाम दोस्तों एक मैच में एक रन था और एक विकेट था। तो बॉलिंग लास्ट मैच में कराई नहीं क्योंकि रन काफ़ी ज़्यादा थे नहीं बोर्ड पे जिसको ये डिफेंड कर सकते, तो इसीलिए हो सकता है टीम ने इनको बॉलिंग ना दी हो। इसके अलावा आसिफ गुप्ता ने भी दो ओवर की बॉलिंग कराई थी, यहाँ पर भी इनको विकेट नहीं मिले। और यहाँ पर सयान दत्ता जिन्होंने दोस्तों तेरह मैचेस में पचपन रन सत्रह विकेट निकाले हैं, लास्ट मैच में इनके बल्ले से भी रन नहीं बने और इन्होंने प्रॉपर दो ओवर की बॉलिंग की और यहाँ पर भी इनको विकेट नहीं मिला। बकुल दास की बात की जाए तो करियर की देखा जाए तो तीन मैचेस में एक भी विकेट इनके नाम नहीं है और लास्ट मैच में भी इन्होंने तीन ओवर की बॉलिंग की और एक भी विकेट ये अपनी टीम के लिए निकाल नहीं पाए और ना ही यहाँ पे रन बना पाए। तो इनकी ओर से अगर मैं बात करूँ GBM की ओर से जो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स रहेंगे वो यहाँ पे देखते हो आपके लिए नजीबुल एस के इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी आपके लिए यहाँ पे दोस्तों मोहम्मद फिरोज़ हुसैन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि बैटिंग बॉलिंग कराएंगे। मृत्युंजय मंडल आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं और लास्ट यहाँ पे सयान दत्ता आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। तो उनकी ओर से भी देखा जाए चार ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको आप पिक करके चल सकते हो। तो उम्मीद करूँगा दोस्तों आपको यहाँ पे दोनों टीम्स के प्लेयर्स को प्लेयर्स के स्टेट्स को जान के काफ़ी कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी और आप लोग काफ़ी कमाल का टीम क्रिएट कर पाएंगे। तो अगर आपको ये जानकारी इंपॉर्टेंट और यूज़फुल लगी हो तो फटाफट से वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दो, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको एक लाइक करने में एक सेकंड से भी कम समय लगेगा। चैनल पर पहली बार आए हो, पहली बार हमारे चैनल की वीडियोस को वॉच कर रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस कर लो ताकि आप सभी को आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री, तो ज़रूर दोस्तों ये काम भी कर लीजिएगा। बाकी दोस्तों जो भी मेरी फाइनल अपडेट होगी जो मेरी फाइनल टीम होगी आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी, जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा, वो टीम दोस्तों आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर। अभी के समय हमारे चैनल पे दोस्तों आठ हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं। और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से जुड़ना चाहो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हैं। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। तो दोस्तों अब चलते हैं ऐप की ओर, जहां पर आपको कमाल का टीम कॉम्बिनेशन क्रिएट करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों दोनों टीम्स का जब आप कंपैरिजन करते हैं तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पे UDK जो टीम है ना वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है। तो आपको कह सकते हैं कि सत्तर परसेंट चांसेस हैं कि इनकी टीम इस मुकाबले को विन करेगी। और वहीं अगर मैं बात करूं टीम GBM की, तो उनकी टीम काफ़ी ज़्यादा वीक मुझे लगी है, क्योंकि इनके प्लेयर्स के स्टैट्स भी अवेलेबल नहीं थे, तो इसीलिए इनके थर्टी या ट्वेंटी फाइव परसेंट आप कह सकते हैं चांसेस हैं इस मुकाबले को विन करने के। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में तीन प्लेयर्स हैं जिनके बारे में आपको मैं बताऊंगा। एक तो हैं देवाशीष शाह, आर शाह और निज़ामुद्दीन। तो देखिए यहाँ पे देवाशीष शाह ने लास्ट मैच में विकेट कीपिंग भी की थी और काफ़ी अच्छा परफॉर्म भी किया था और रन भी बनाए थे, तैंतीस के आसपास रन बनाए थे इन्होंने। तो आप यहाँ पे इनको पिक करके चल सकते हो विकेट कीपिंग सेक्शन से। निज़ामुद्दीन की मैं बात करूँ, प्लेयर काफ़ी अच्छा है, विकेट कीपिंग भी करेगा और मिडल ऑर्डर के अंदर आपको बल्लेबाजी करके दे देगा। तो आप चाहो इनको सेलेक्ट कर सकते हो, क्योंकि इनका जो टीम का बैटिंग ऑर्डर है ना वो मुझे इतना स्ट्रॉन्ग लगा नहीं है। तो अगर विकेट गिरेंगे इनकी टीम के तो हो सकता है इनकी जो टीम है वो इनको बल्लेबाजी के लिए ऊपर भेज दे। इसी कारण से मैं विकेट कीपिंग सेक्शन से दो विकेट कीपर यहाँ पे भी करके जाने वाला हूँ, देवाशीष शाह को और निज़ामुद्दीन को। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे बैटिंग सेक्शन की। बैटिंग सेक्शन में दोस्तों यहाँ पर हम एम फिरोज हुसैन को पिक करेंगे। इनको पिक करने का मेन रीज़न है ये आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके देंगे। बाकी दोस्तों आपके सामने देखा जाए नीचे आर शंकर की पिक है, जिन्होंने लास्ट मैच में देख सकते हैं कितना अच्छा परफॉर्म किया था, पैंतालीस रन बनाए थे, दो विकेट निकाले थे। इसके अलावा आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं अंकित झा को, लेकिन मैं इनकी जगह पर दोस्तों यहाँ पे एन एस के को पिक करके जाऊंगा, जो कि अपनी टीम के लिए ओपन करेंगे। ये आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, इसी कारण से यहाँ पर मैं इनके साथ जाने वाला हूँ और कोई खास रीज़न नहीं है इनको अपनी टीम में पिक करने का। ऑलराउंडर सेक्शन की मैं बात करूँ तो एस चौधरी इंपॉर्टेंट पिक है, पिक करेंगे। एम मंदल इंपॉर्टेंट पिक है, पिक करेंगे। इसके अलावा यहाँ पर जे सन्याल, काफ़ी कम चांसेस है कि इनकी टीम इनसे बॉलिंग कराए, तो इसी कारण से मैं पिक नहीं करूँगा। इनकी जगह पर मैं दोस्तों ए मोंदोल को अपनी टीम में पिक करके जाऊंगा, जिन्होंने लास्ट मैच में काफ़ी अच्छी गेंदबाजी की थी और अपने पहले ओवर के ही अंदर दो विकेट इन्होंने निकाल कर अपनी टीम को दिए थे। तो इसलिए जो तीन मैंने इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर्स हैं मैंने उनको यहाँ पे दोस्तों अपनी टीम में पिक कर लिया है। बॉलिंग की बात की जाए दोस्तों तो एस दत्ता मेन बॉलर है, इंपॉर्टेंट है, पिक करके चलिए। एंड राणा इंपॉर्टेंट बॉलर है, अपनी टीम के प्रॉपर बॉलिंग कराएंगे और लास्ट मैच में दो विकेट निकाल कर आ रहे हैं, तो इसी कारण से इंपॉर्टेंट है। लास्ट पिक आपके लिए यहाँ पे विवेक दास की है।
जो कि काफ़ी अच्छे बॉलर हैं GBM के, आप चाहो तो उनको ट्राई कर सकते हो। बाकी यहाँ पर यू मोदाक तो इंपॉर्टेंट मुझे लगे नहीं, तो यहाँ पे चलिए इनको पिक कर लेते हैं। तो देखा जाए दोस्तों कॉम्बिनेशन जो है वो काफ़ी सा एक नॉर्मल कॉम्बिनेशन यहाँ पे बना हुआ है, तो शायद सारे लोग जो है वो इसी कॉम्बिनेशन के साथ आपको देखने को मिल सकते हैं। तो आपको अब डिपेंड होना है कैप्टन एंड वाइस कैप्टन पे। लेकिन अगर लाइनअप के बाद कुछ ऐसे प्लेयर्स भी प्ले करते हैं जो कि लास्ट मैच में प्ले नहीं किए थे तो काफ़ी अच्छा हमारे लिए होगा, क्योंकि उन प्लेयर्स के बारे में मैं स्टैट्स में निकाल के रखूँगा और उनको मैं अपनी टीम में ज़रूर पिक करूँगा। बाकी अभी के लिए फ़िलहाल मैंने अपनी टीम में UDK के पाँच प्लेयर्स को पिक करके रखा है और टीम GBM के दोस्तों मैंने छः प्लेयर्स को पिक करके रखा है। कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो मैंने दोस्तों यहाँ पे दो wicket keeper, three batsman, three allrounders, three bowlers का कॉम्बिनेशन तैयार किया है। टीम प्रीव्यू की मैं बात करूँ दोस्तों तो मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से देवाशीष शाह को रखा है और यहाँ पर मैंने एम निज़ामुद्दीन को रखा है। दोनों प्लेयर्स अपनी टीम के लिए विकेट कीपिंग करेंगे। डी शाह आपको टॉप ऑर्डर पे बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे और एम निज़ामुद्दीन आपको मिडल ऑर्डर के अंदर बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। बैटिंग सेक्शन से आर शंकर प्रसाद को रखा है, जिन्होंने लास्ट मैच में पैंतालीस रन दो विकेट अपनी टीम के लिए निकाले थे। एन एस के आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे, आप चाहो तो इनकी जगह पर अनिकेत को भी कर सकते हो। एम फिरोज हुसैन आपको मिडल ऑर्डर के अंदर बल्लेबाजी करके देंगे और ये भी आपको काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करके भी दे सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको भी करके रखा है। ऑलराउंडर सेक्शन से मैंने एस चौधरी को रखा है, एम मुंदल को रखा है, जिन्होंने लास्ट मैच में प्रॉपर दो ओवर की दो या चार ओवर की बॉलिंग करा के विकेट निकाले थे दो, और अपने पहले ओवर के अंदर ही इनको दो विकेट मिल गए थे। और यहाँ पर मैंने मंदाल को अपनी टीम में रखा है, इनको भी अपने पहले ही ओवर के अंदर दो विकेट मिल गए थे। इसके अलावा दोस्तों मैंने यहाँ पे राना को रखा है, जो कि अपनी टीम के मेन बॉलर हैं और आपको प्रॉपर स्पेल करते हुए नजर आ जाएंगे। एस दत्ता अपनी टीम के मेन बॉलर हैं, आपको प्रॉपर चार ओवर का स्पेल करा के देंगे। और यहाँ पर मैंने बी दास को रखा है, ये भी अपनी टीम का मेन बॉलर है और आपको प्रॉपर चार ओवर का स्पेल करा के दे सकता है। तो बात कीजिए अपनी इस टीम में आप लोग किस प्लेयर को एज अ कैप्टन और किस प्लेयर को आप लोग as a vice captain pick करके चलोगे। तो कैप्टन की देखिए जो सबसे बेस्ट पिक रहेगी वो यहाँ पे आर शंकर की रहेगी। वाइस कैप्टन यहाँ पर मैं फिरोज हुसैन को बना दूंगा, क्योंकि ये आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके देंगे। आप अगर रिस्क नहीं लेना चाहते हो, सेफ जाना चाहते हो, तो आप लोग यहाँ पे दोस्तों अपनी टीम में जो वाइस कैप्टन है किसको बना सकते हो, यहाँ पे आप लोग यहाँ पे जो वाइस कैप्टन है वो बना के जा सकते हो। आप लोग यहाँ पे चाहो तो मंडल को वाइस कैप्टन बना के जा सकते हो, चौधरी की भी पिक है, लेकिन मैं यहाँ पे एम फिरोज हुसैन के साथ वाइस कैप्टन के साथ जाने वाला हूँ, क्योंकि कुछ रिस्क तो हमें लेना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे एन राना भी सबसे बेस्ट ऑप्शन है। अगर यहाँ पे UDK की जो टीम है वो पहले बॉलिंग करेगी तो एन राना को भी आप वाइस कैप्टन बना सकते हो। तो फिलहाल के लिए अभी मैं दोस्तों इस कॉम्बिनेशन के साथ जाऊँगा। तो यहाँ पे दोस्तों हमारी जो टीम है रेडी हो चुकी है। आप लोग हमारी इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लें, इसका प्रीव्यू ले लें, और जहाँ पर भी आपका इन्वेस्टमेंट रहे वहाँ पे जाकर आप लोग हमारी इस टीम का यूज़ कर सकते हैं। इसी टीम के साथ दोस्तों आप लोग स्मॉल लीग कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हैं और इसी टीम के साथ दोस्तों आप लोग ग्रैंड लीग के कॉन्टेस्ट भी ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर हमारी इस टीम से कोई भी प्लेयर नहीं प्ले करेगा आफ्टर लाइनअप या टॉस के बाद, या दोस्तों जो मेरी हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम होगी जिस टीम के साथ मैं खुद इन्वेस्टमेंट करूंगा, वो टीम दोस्तों आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जहां पर अभी के समय आपको बता दूं कि आठ हज़ार से ज़्यादा लोग ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं और रोज़ाना यहाँ पर वो दी गई मेरी फ्री टीम का प्रॉफिट उठा रहे हैं।
और आप लोग भी अगर हमारे चैनल से ज्वाइन होना चाहते हो तो आपको हमारे चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट दोनों जगहों पे सबसे पहले नंबर पे मिल जाएगा। तो किसी भी जगह से जाके आप सीधा हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हो और मेरी दी गई टीम का प्रॉफिट उठा सकते हो। तो ये काम दोस्तों ज़रूर कर लेना, क्योंकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आपके लिए बिल्कुल फ्री। बाकी अगर आपको वीडियो इंपॉर्टेंट लगे तो फटाफट वीडियो को लाइक करो, चैनल पर पहली बार आए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन ज़रूर ऑल पे प्रेस करो आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी रहो सुरक्षित रहो, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, जितने भी मैचेस हो, जहाँ भी आपका इन्वेस्टमेंट हो, ऑलवेज विन करते रहो हमारे टीम मैनेजमेंट से, हमारे टीम कॉम्बिनेशन से। तो मिलेंगे दोस्तों आप सभी लोगों से जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।